इस वीडियो में आज हम त्रिकोणमिति के रेशियोज के जो मान हैं, जो वैल्यूज हैं, जैसे कि साइन थर्टी का मान क्या होता है और कॉस फोर्टी फाइव का मान क्या होता है, जो भी आपको मान है उसको निकालना बहुत ही आसान तरीके से आज सीखेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, लास्ट तक देखिए। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये देखिए साइन है, cos, tan, cosec, sec, cot, और ऊपर दिया है आपको डिग्री दिया है, जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री। अब यहाँ पे सबसे पहले हम काम क्या करेंगे कि सबसे पहले हमें यहाँ पे करना पड़ेगा जीरो। क्या करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे जीरो। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे सबसे पहले जीरो, फिर यहाँ पे एक लिखेंगे, फिर यहाँ दो, तीन और चार, ठीक ना। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, अब इन सब में से हमें चार से भाग देना है। तो जीरो बटे चार, एक बटे चार और दो बटे चार, तीन बटे चार और चार बटे चार। जब हमने क्या किया, अब पहले हमने क्या किया कि जीरो, एक, दो, तीन, चार लिखा, उसके बाद सभी नंबर को हमने क्या किया, चार से भाग दे दिया। अब हमें सभी नंबर्स का क्या करना पड़ेगा, रूट करना पड़ेगा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सभी नंबर्स का हम रूट करेंगे। ये रूट होने के बाद अब क्या हो जाएगा, देखिए जीरो बटे फोर क्या आएगा, जीरो ही आएगा, और कटरी में जीरो का मान क्या होता है, जीरो। तो यहाँ से साइन जीरो डिग्री का मान क्या हो गया, जीरो हो गया। अगर हम इसको सॉल्व करें, कटरी में एक बटे चार, देखिए कटरी में एक का मान होता है एक और कटरी में चार का मान होता है दो, तो क्या हो जाएगा एक बटे दो। कटरी में दो बटे चार का मान क्या होगा, देखिए कटरी में दो का मान क्या होगा, कटरी में दो ही होगा। अगर यहाँ पे हम सॉल्व करें कटरी में दो बटे चार को, अगर यहाँ में हम कटरी में दो बटे चार को सॉल्व करें तो क्या आएगा, तो ये आएगा कटरी में दो बटे कटरी में चार। कटरी में दो का मान क्या होता है, दो ही होता है, और कटरी में चार का मान क्या होता है, दो होता है। अब इसको हम क्या करेंगे, देखिए तो इसके बाद हम करेंगे कटरी में दो और दो को हम लिख सकते हैं कटरी में दो गुणे गुणे कटरी में दो। तो एक कटरी से एक कटरी एक बार में कट गया, तो बचा क्या, एक कटरी में एक बट्टे कटरी में दो बच गया। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे कटरी में दो। तो यहाँ पे हम एक बटे कटरी में दो लिख सकते हैं। आगे क्या हो जाएगा, कटरी में तीन बटे चार। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो कटरी में तीन क्या हो जाएगा ऊपर, तो कटरी में तीन ही बचेगा, और कटरी में चार का मान क्या होगा, आपको यहाँ पे हम दिखा रहे हैं सॉल्व करके। तो कटरी में तीन बट्टे, देखिए ये कटरी पूरा है तो कटरी में तीन तो हो ही जाएगा क्योंकि किसी का वर्ग नहीं है, और कटरी में चार, देखिए कटरी में तीन कटरी में तीन ही हो जाएगा, और कटरी में चार क्या होगा, इसका मान दो होता है। तो कटरी में तीन बटे दो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, ठीक ना, कटरी में तीन बटे दो हो गया।
उसके बाद हम क्या करेंगे, आगे देखिए आप, तो चार से हम चार में भाग देंगे तो एक बार में चला जाएगा, और कटरी में एक का मान क्या होता है, एक होता है, ठीक ना। अब यहाँ पे ये जो नंबर है ना, अब हम यहाँ स्टार्ट में लिखेंगे, ये वाला नंबर यहाँ लिखेंगे, तो एक को यहाँ लिखिए, रूट थ्री बाई टू को यहाँ लिखिए, हमको लाइन से लिखना है। फिर हमने पहले इसको लिखा यहाँ पे, फिर इसको लिखा यहाँ पे, फिर इसकी बारी है, तो एक बटे कटरी में दो, फिर हमें क्या लिखना है, एक बट्टे दो, फिर क्या लिखना है, जीरो लिखना है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, हम क्या करेंगे उसमें, अब हमें टेन का निकालना है, क्योंकि हमें साइन कॉस का जो वैल्यूज है वो तो निकल चुका है, अब बाकी है टेन का निकालने का। तो हमें पता है कि आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा कि टेन बराबर होता है साइन बटे में कॉस, आपने ये पढ़ रखा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, साइन का वैल्यू ऊपर रखेंगे बटे में एक नीचे करेंगे, ऐसे ही एक बटे दो ऊपर और कटे में तीन बटे दो नीचे। मतलब हमें इसमें इससे भाग देना, इसमें इससे भाग देना, इसमें इससे भाग देना सब। क्यों? क्योंकि टेन का मान निकालना है, तो टेन तो होता है साइन अपान कॉस, तो हम यहाँ पे निकालेंगे। अब हम निकालेंगे जीरो बटे एक, तो जीरो बटे एक ये क्या आएगा, देखिए अगर हम जीरो में एक से भाग देंगे तो जीरो बार में चला जाएगा, मतलब ये क्या आ गया जीरो। तो टेन में हम क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। अब मैं अब हमें भाग देना है एक बटे दो से कटरी में तीन बटे दो में, तो अब हम भाग देंगे एक बटे सॉरी यहाँ पे एक बटे दो भागे कटरी में तीन बटे दो, क्या हो जाएगा इसके आगे, तो हो जाएगा एक बटे दो गुणे दो बटे कटरी में तीन, तो दो एक कम दो और एक अपान क्या हो गया रूट थ्री। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक अपान में कटरी में तीन। अब क्या करेंगे, अब एक रूट दो से भाग देंगे एक रूट दो में, तो कितना आएगा, एक ही आएगा। जब आप भाग देंगे कितना आएगा, तो एक ही आएगा। अब भाग देना है कटरी में तीन बटे दो में भाग देना है एक बटे दो से, कटरी में तीन बटे दो में भाग देना है एक बट्टे दो से, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो कटरी में तीन बटे दो गुणे ये जाएगा ऊपर, ये आएगा नीचे, तो दो बटे एक, तो दो एक कम दो, सिर्फ क्या बचा, कटरी में तीन बचा। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, कटरी में तीन लिख देंगे। अब हमें एक में भाग देना है जीरो से, एक में भाग देना है जीरो में, जीरो से, मतलब कि एक बटे जीरो। तो देखिए यहाँ पे अब बारी हमें भाग देने की एक बट्टे जीरो, मतलब कि एक में जीरो से भाग देने की। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, तो हम एक बट्टे जीरो मतलब कि एक में हम क्या करेंगे, जीरो से भाग देंगे। तो ये क्या आता जाएगा, ये अनंत आएगा, मतलब कि जीरो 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 ऐसे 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 क्या होगा, आता ही रहेगा। तो इसको हम क्या लिखेंगे, तो इसको हम लिखेंगे अनंत, जिसका सिंबल ऐसे दिखाते हैं, ठीक ना। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब हमें साइन का, कॉस का, टेन का पता चल गया। अब हम निकालेंगे कॉसेक का। तो हमें क्या पता है कि आप देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ चुका है कि sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये दोनों क्या होता है, उल्टा होता है। साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है, और कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है। ऐसे ही टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट होता है, ठीक ना। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, उल्टा कर देंगे, क्योंकि साइन का फार्मूला क्या होता है, एक बट्टे में कॉसेक, क्या होता है, एक बट्टे में कॉसेक। ऐसे ही कॉस का फार्मूला क्या होता है, तो कॉस का फार्मूला होता है वन बट्टे में सेक। टेन का फार्मूला क्या होता है, एक बट्टे में कॉट। ये सब बट्टे में एक बट्टे में क्यों हो रहा है, क्योंकि क्योंकि ये क्या है, नंबर उल्टा है, अपोजिट है। साइन का अपोजिट कॉसेक है, कॉस का अपोजिट सेक है, और टेन का अपोजिट सेक है। ऐसे ही साइन का फार्मूला क्या हो जाएगा, एक बट्टे में कॉसेक, और कॉस का फार्मूला क्या हो जाएगा, एक बट्टे में सेक, और टेन का फार्मूला क्या हो जाएगा, एक बट्टे में कॉट हो जाएगा। तो अब देखिए, अब देखिए आप कि हमें कॉसेक चाहिए, तो कॉसेक बराबर फार्मूला अभी हमने क्या पढ़ा है कि कॉसेक का फार्मूला क्या होता है, <clears throat> कॉसेक का फार्मूला होता है एक बट्टे में साइन। ये दोनों क्या है आपस में अपोजिट हैं, तो हम क्या कर देंगे, तो एक बट्टे जीरो कर देंगे। तो क्या कर देंगे, एक बट्टे जीरो, तो क्या हो जाएगा, तो एक बट्टे जीरो क्या आता है, तो ये आता है इन्फिनाइट आता है, अनंत आता है, आता है कि नहीं। देखिए यहाँ पे हमें चाहिए कॉसेक, तो कॉसेक क्या होता है, कॉसेक का फार्मूला होता है एक बट्टे में साइन। क्यों, क्योंकि कॉसेक साइन का उल्टा है, तो जब भी उल्टा होता है तो हम एक बट्टे में लिखते हैं। तो कॉसेक का फार्मूला क्या हो जाएगा, एक बट्टे में जीरो। तो एक बट्टे में जीरो क्या आएगा, देखिए एक बट्टे में जीरो क्या आएगा, ये अनंत आएगा, पूरा क्या आएगा, अनंत आएगा। जब भी आप एक में जीरो से भाग देंगे तो ये कभी भी नहीं कटेगा। तो यहाँ पे हम लिख-, क्या लिखेंगे, अनंत लिख देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि कॉसेक में अब जीरो का हो गया, इसका हो गया, अब कॉसेक में देखेंगे इसका, अब कॉसेक का फार्मूला तो क्या होता है, एक बट्टे क्या होता है, साइन होता है। अब देखिए कॉसेक का उल्टा साइन होता है। अब ये जो नंबर्स है ना इन्हें हम उल्टा कर देंगे, ये जो नंबर है इन्हें हम उल्टा कर देंगे, ठीक ना। साइन का उल्टा, देखिए कॉसेक का उल्टा क्या होता है, साइन, और यहाँ पे अब जो नंबर है ना उनका हम उल्टा कर देंगे। तो साइन का उल्टा क्या है, साइन क्या है एक बट्टे दो, तो इसका उल्टा क्या होगा दो। ऐसे ही एक बट्टे कटरे में दो का उल्टा क्या होगा, कटरे में दो, तो इसको ऊपर कर दीजिए। कटरे में तीन बटे दो का उल्टा क्या होगा, दो बटे कटरे में तीन। एक का उल्टा क्या होगा, तो एक बट्टे एक ही होगा, मतलब एक ही होगा। इतना समझ में आया कि नहीं। उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, उसके बाद हम करेंगे इसको। आप यहाँ पे अब देख सकते हैं कि अब सेक, सेक क्या होता है, ये कॉस का उल्टा होता है। सेक क्या होता है, कॉस का उल्टा होता है। तो क्या लिखेंगे, तो कॉस का उल्टा होता है सेक, तो एक बट्टे में क्या होगा, एक का उल्टा एक ही होता है। कटरी में तीन बटे दो का उल्टा क्या होता है, दो बटे कटरी में तीन। ऐसे ही एक बटे कटरी में दो का उल्टा क्या होता है, तो ऐसे ही देखेंगे कि सेक का उल्टा क्या होता है, कॉस, और कॉस में देखिए हमने इसका उल्टा कर दिया तो कटरी में तीन बटे दो का क्या हो जाएगा, दो बटे कटरी में तीन। ऐसे ही एक बटे कटरी में दो क्या लिखेंगे, कटरी में दो आएगा। और यहाँ पे एक बटे दो का उल्टा क्या होगा, तो इसको उल्टा कर दिए दो, एक बटे दो का उल्टा क्या हो जाएगा, दो को ऊपर एक को नीचे, तो क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब देखिए जीरो को हम जीरो बट्टा एक लिख सकते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बट्टे जीरो। क्यों, क्योंकि देखिए आप देखिए यहाँ पे जीरो है ना, तो जीरो को जीरो बट्टे एक लिख सकते हैं बिल्कुल। इसी का उल्टा क्या हो जाएगा, एक बट्टे जीरो, तो एक बट्टे जीरो क्या होता है, हमेशा अनंत होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, फिर आ जाएंगे हम टेन पे। अब देखेंगे हम कॉट का, तो कॉट क्या होता है, टेन का उल्टा है, होता है कि नहीं। तो टेन बराबर जीरो है, तो जीरो क्या है, जीरो बट्टे एक लिखा है, तो जीरो बट्टे एक का उल्टा क्या हो जाएगा, एक बट्टे जीरो, तो एक बट्टे जीरो क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, ठीक ना। अब देखिए तो टेन में देखिए एक बट्टे कटरी में तीन है, इसका उल्टा क्या हो जाएगा, तो इसको उल्टी तो एक बट्टे कटरी में तीन है, तो कटरी में तीन बट्टे एक हो जाएगा, मतलब कटरी में तीन आ जाएगा। अब एक बट्टे एक, तो टेन क्या है, देखिए कॉट का उल्टा टेन है, तो अब देखेंगे इसमें, और एक क्या है, एक, एक का उल्टा एक ही है, तो एक कर देंगे। और कटरी में तीन का उल्टा क्या है, क्योंकि कटरी में तीन को हम कटरी में तीन बट्टे एक लिख सकते हैं, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, एक बट्टे कटरी में तीन। अब देखिए यहाँ पे अनंत दिखा ना, तो अनंत देखिए जीरो का उल्टा अनंत होता है और अनंत का उल्टा जीरो होता है। जीरो का उल्टा अनंत और अनंत का उल्टा जीरो, तो अनंत का उल्टा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो वैल्यू हैं साइन के, कॉस के, टेन के, कॉसेक के, सेक के और कॉट के, तो इस प्रकार से हम निकाल सकते हैं, ठीक ना। तो एक बार आपको हम दिखा दे रहे हैं।
इस प्रकार से हम इसको निकाल सकते हैं।